नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. कोरोना की वजह से इस साल भी गया में पितृपक्ष मेला का आयोजन नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि ये लगातार दूसरा साल है जब गया जी में पितृपक्ष मेला का आयोजन नहीं किया जा रहा है। हालांकि हर साल की तरह इस साल भी पितृपक्ष के शुरू होते ही गया जी में श्रद्धालु आएंगे और पिंडदान भी करेंगे। पंडा समाज की माने तो इस साल एक लाख से भी ज़्यादा श्रद्धालु पिंडदान के लिए गया जी में आने वाले हैं। इसी सब को देखते हुए अब गया के ज़िला प्रशासन ने तैयारी करनी शुरू कर दी है। इसको लेकर गया जिला प्रशासन ने आने वाले यात्रियों के लिए कई ज़रूरी दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं। इस दिशा निर्देश में कहा गया है कि संभव हो तो राज्य के अंदर और बाहर के श्रद्धालु कोरोना की वजह से पितृ तर्पण के लिए गया ना आए। लोगों के बड़े ग्रुप में आने पर प्रतिबंध रहेगा। पितृपक्ष को देखते हुए राजकीय कार्यक्रम नहीं होगा। पंडा पुजारी इसे सुनिश्चित करें। कोरोना गाइडलाइन से संबंधित दिशा निर्देश के तहत सीमित संख्या में लोग पिंडदान कर सकेंगे। इस समय पिंडदान करने वालों के लिए कोई विशेष व्यवस्था नहीं की जाएगी। इसके साथ ही पिंडदान करने आए यात्रियों की सुविधा के लिए भी कुछ ज़रूरी दिशा निर्देश दिए गए हैं। इनमें कहा गया है, गया आ रहे पिंडदान करने वाले यात्री रेलवे स्टेशन पर बने पुलिस कैंप, जिला प्रशासन के कैंप या फिर पंडा समाज के कैंप से संपर्क कर श्रद्धा से संबंधित जानकारी ले सकते हैं। जिला प्रशासन की ओर से तीर्थ यात्रियों के लिए एक कंट्रोल रूम की व्यवस्था भी की जा रही है। विष्णुपद मंदिर स्थित संवाद सदन में भी एक कंट्रोल रूम बनाया जाएगा। यहाँ भी तीर्थयात्री अपने समस्या का समाधान कर सकते हैं। तीर्थयात्री खुद अपने क्षेत्र के पंडा से संपर्क कर पिंडदान के कार्य कर सकते हैं। विष्णुपद मंदिर के प्रबंधकारिणी समिति की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक रेलवे से आ रहे यात्रियों की सुविधा के लिए मंदिर के कुछ पंडा और कर्मचारी रेलवे स्टेशन पर मौजूद रहेंगे। वो यात्रियों के खाने पीने, रहने और यातायात की समस्याओं में सहायता करेंगे, उनकी समस्याओं का समाधान करेंगे। वहीं रोड के जरिए आ रहे यात्रियों की सहायता के लिए भी पंडा मौजूद रहेंगे। यात्री अपने क्षेत्र के पंडा से संपर्क करके भी अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। इन सब के बावजूद भी अगर किसी यात्री को कोई समस्या होती है या फिर वो इन सेवाओं से संतुष्ट नहीं होता है तो वो सीधा विष्णुपद मंदिर में जाए। वहाँ पर लगभग हर प्रांत और क्षेत्र के पंडा मौजूद हैं। वहाँ पर वो उन पंडा से संपर्क करके अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। पितृपक्ष 20 सितंबर से शुरू हो जाएगा। त्रिपाक्षिक श्राद्ध कराने वाले 19 सितंबर से ही पुनपुन या गया शहर के गोदावरी तालाब से पिंडदान की क्रिया शुरू करेंगे। 20 सितंबर को फल्गु में पूर्णिमा श्राद्ध होगा जो कि 7 अक्टूबर तक चलेगा। वहीं सिटी डीएसपी राकेश कुमार ने कहा है कि इस बार पितृपक्ष मेला को लेकर कोई भी विशेष प्रबंध नहीं किया गया है, लेकिन ऐसी जानकारी मिली है कि लाखों की संख्या में इस बार भी श्रद्धालु आने वाले हैं।
इसी के लिए सुरक्षा के मद्देनज़र अलग-अलग जगहों पर फोर्स की तैनाती की जाएगी। जितने भी एंट्री पॉइंट है वहां पर पुलिस पिकेट की तैनाती की जाएगी। इसके अलावा जितने भी महत्वपूर्ण स्थान है वहां पर भी पुलिस की तैनाती की जा रही है। भले ही इस बार पितृपक्ष मेले का आयोजन नहीं हो, लेकिन गया जी में सुरक्षा को लेकर बहुत ही पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, भले वो यात्रियों की सुविधा को लेकर हो या फिर कोरोना की गाइडलाइंस फॉलो करने को लेकर। खबरें इस तरीके की और भी हैं जो लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।